जय माता रानी दोस्तों, Neeta Vikram चैनल में आप सबका स्वागत है। माँ जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं कमेंट सेक्शन में जय माता रानी ओम नमः शिवाय जरूर लिखिए। आपके जीवन के बड़े बड़े कष्ट दूर होंगे और जीवन में आपको सफलता अवश्य मिलेगी। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं सावन मास के विशेष दिन और पूजा विधि के विषय में, जिससे कि आपके भाग्य में बड़े बदलाव होंगे, आपके जीवन में आ रही कठिनाई और मुसीबतें दूर होने लगेंगी। ओम नमः शिवाय गंगाए शिवदाय नमो नमः। नमस्ते विष्णु रूपणीये ब्रह्ममूर्ते नमोस्तुते। नमस्ते रुद्र रूपणीये शांके ते नमो नमः। सर्वदेव रूपणीये नमो भेषज मूर्तये। इसी प्रकार हम भोलेनाथ शिव शंभु को कोटि कोटि प्रणाम करते हैं। दोस्तों, सावन का महीना जिसे हम श्रावण मास के नाम से जानते हैं, वर्ष 2021 में 25 जुलाई से प्रारंभ होगा और इसकी समाप्ति 22 अगस्त 2021 की तारीख को हो जाएगी। तो 25 जुलाई से लेके 22 अगस्त के बीच में विशेष दिनों पे जिस प्रकार आपको पूजा पाठ करना है और सावन के महीने में ऐसे क्या कार्य करने हैं जिससे कि आपके जीवन में बड़े परिवर्तन होंगे, आपकी मनोकामनाएं सफल अवश्य होंगी और साथ ही साथ कई लोगों को जो पुण्य की प्राप्ति है वो भी आसानी से हो पाए, इसके लिए मैं आपको अचूक और सरल विधि बताऊंगी। सबसे पहले एक नियम आता है, सावन के मास में पूरे महीने एक समय एक अनाज का भोजन करके व्रत करना और संयम से रहना। ऐसा कहा जाता है सावन के महीने में यदि आप इस नियम को लेते हैं तो आप भी भगवानों जैसे पूजनीय हो जाते हैं और आपके घर में धन धान्य सुख सौभाग्य हर प्रकार के पुण्य की वृद्धि होने लगती है। सावन के मास का महत्व मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। उसके पहले मैं आपको ये जो मैं उपाय बता रही हूँ इसे आप सब ध्यान से सुन लें। श्रवणम नियतो मास में भक्तेन यः श्रीपते तत्र तत्राभिकेण पूज्यते ज्ञाति वर्धनम। यानी सावन के महीने में पूरे मास जो व्रत करता है वह पूजनीय होता है, उसके ज्ञान में वृद्धि होती है और उसके जीवन में जो भी उसकी मनोकामनाएं हैं वो पूर्ण होने लगती हैं। श्रावण मास को सावन का महीना भी कहते हैं। यह चंद्र मास का पांचवा महीना होता है। इसे महापुण्यदायी मास बताया गया है। इसका नाम श्रावण मास श्रावण नक्षत्र के नाम पे पड़ा है, क्योंकि इस मास की जो पूर्णमासी होती है उस दिन पे श्रावण नक्षत्र होता है, इसलिए इसे श्रावण मास कहते हैं।
श्रावण नक्षत्र पे चंद्र देवता का पूजन इत्यादि करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आप सभी अपने जीवन में यदि तरक्की करना चाहते हैं या आपके जीवन में कोई भी परेशानी हो तो सावन मास में कोई ना कोई नियम जरूर लेना चाहिए। ये नियम आप एक मास के लिए जरूर लीजिए, जैसे कि सावन के महीने में प्याज लहसुन ना खाना या तामसिक भोजन ना करना। ये एक छोटा सा नियम है जिसे आप ले सकते हैं। कई लोग इस पूरे मास में केवल एक वक्त भोजन करते हैं, ये भी एक नियम होता है। कई लोग पूरे मास में संयम का पालन करते हैं, ये एक नियम होता है। कोई भी नियम आप इस पूरे मास में ले सकते हैं जिससे कि आपके जीवन के बड़े-बड़े कष्ट दूर हो जाएं। दोस्तों, सावन मास में सबसे ज्यादा भगवान आशुतोष भगवान सदाशिव भोलेनाथ के पूजन का विशेष महत्व होता है। भोलेनाथ मृत्यु लोक के देव बताए जाते हैं, जैसे कि बैकुंठ के देव श्री हरि विष्णु हैं, ब्रह्मलोक के देव ब्रह्मा जी हैं, उसी प्रकार मृत्युलोक यानी पृथ्वी के देवता भगवान भोलेनाथ हैं। और इस सावन के महीने को भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इसलिए मृत्युलोक के वासी यानी हम सभी लोगों को भोलेनाथ का इस पूरे माह में पूजन करना चाहिए। प्रतिदिन भोलेनाथ पे एक लोटा जल और एक बिलवपत्री चढ़ाने के नियम से आपको महान पुण्यफल की प्राप्ति होती है। जीवन के घोर कष्ट, घोर संकटों से मुक्ति मिल जाती है। जो लोग प्रतिदिन इस नियम का पालन न कर पाए, उन्हें कम से कम सोमवार के दिन पे भगवान भोलेनाथ का पूजन अर्चन जरूर करना चाहिए। सोमवार के दिन का व्रत करना चाहिए, इससे भी अत्यधिक पुण्यफल की प्राप्ति होती है। श्रावण सोमवार का जो व्रत होता है ये बहुत ही आसान व्रत होता है। सुबह के समय उठ के भोलेनाथ शिवजी का पंचोपचार विधि से पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य इत्यादि चढ़ाएं। यदि भोलेनाथ की शिवलिंग है आपके पास तो उस पर पंचामृत से आप स्नान कराएं। दूध दही घी शक्कर शहद से स्नान कराएं। ये ना हो तो केवल गंगा जल और सादा जल मिला के उन्हें स्नान कराएं। चंदन भस्म चावल यह चीजें अर्पित करें और धूप दीप नैवेद्य इत्यादि दें। और पंचाक्षरी मंत्र जैसे कि नमः शिवाय का इस पूरे मास में जाप करने से अद्भुत फल की प्राप्ति होती है। और सोमवार के दिन भी नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना उत्तम फल प्राप्त कराता है।
षडाक्षरी मंत्र जैसे कि ओम नमः शिवाय भी भगवान को अति प्रिय है। तो इन दोनों में से कोई भी मंत्र आप भगवान की पूजा में प्रयोग कर सकते हैं। पंचाक्षरी मंत्र, पंचोपचार की पूजा विधि और पंचामृत, यह यह सभी चीजें भगवान को अति प्रसन्न करती हैं। तो आप सावन के सोमवार का व्रत इस नियम से करें। सोमवार के व्रत में दिन में दूध, चाय, फल इत्यादि लें और रात में एक समय एक अनाज का भोजन लें। जैसे आप कोई भी सब्जी बनाएं उसके साथ पराठा खाएं, पराठा और चावल एक साथ ना खाएं। पराठा या पूड़ी में से कोई एक चीज आप भोजन में ले लें। इस प्रकार अनाज ग्रहण करते हुए आप इस बहुत ही आसान व्रत को करें, इससे आपको अद्भुत पुण्य फल की प्राप्ति होगी। सावन सोमवार किस किस तारीख को है ये बता देती हूँ। पहला सावन सोमवार है 26 जुलाई 2021 की तारीख को। दूसरा सावन सोमवार है 2 अगस्त 2021 की तारीख को। तीसरा सावन सोमवार है 9 अगस्त 2021 की तारीख को। और चौथा सावन सोमवार है 26 अगस्त 2021 की तारीख को। इस वर्ष में चार ही सावन सोमवार के व्रत आए हैं। इन चारों सावन सोमवार का व्रत आप सब श्रद्धा और भक्ति के साथ बिल्कुल करिए। कई नई नवविवाहित स्त्रियां अथवा कुमारी लड़कियां भी मंगला गौरी व्रत भी करती हैं। मंगला गौरी व्रत करने से माँ गौरी, माँ पार्वती का आशीर्वाद आप सबको प्राप्त होता है। तो जो लोग इस वर्ष में मंगला गौरी व्रत शुरू करने वाले हैं वह यह व्रत 27 जुलाई 2021 की तारीख को करेंगे। और जो लोग पहले से इस व्रत को करते आ रहे हैं, इस वर्ष उनके लिए मैं मंगला गौरी व्रत की तारीखें बता रही हूँ, उसे आप अच्छे से लिख लीजिएगा। 27 जुलाई 2021 को पहला मंगला गौरी व्रत है। 3 अगस्त को दूसरा मंगला गौरी का व्रत है। 10 अगस्त को तीसरा मंगला गौरी व्रत है और 17 अगस्त को आखिरी मंगला गौरी व्रत है। मंगला गौरी व्रत करने से सुख, वैभव, सौभाग्य की प्राप्ति होती है, उत्तम संतान इत्यादि प्राप्त होती हैं। यह व्रत आपको महापुण्य फल प्रदान करते हैं। सावन सोमवार के दिन पे यदि आपके पास शिवलिंग ना हो तो बालू अथवा रेत का शिवलिंग बना के भी आप उसका पूजन कर सकते हैं। भगवान भोलेनाथ पे आप भस्म जरूर अर्पित करें। यह भस्म गाय के गोबर की भस्म हो सकती है, फूल के पत्तों की भस्म हो सकती है, बेलपत्री सुखा के उसके पत्तों के द्वारा बनाई गई भस्म इत्यादि भी भोलेनाथ पे आप अर्पित कर सकते हैं। भस्म अर्पित करने से आपके शत्रु शांत होते हैं, आपके वैवाहिक जीवन में आ रही परेशानियां दूर होती हैं और आपके कई कष्टों का निवारण हो जाता है।
दोस्तों, शिव पुराण के अनुसार शिव जी के मंदिर का साफ़ सफ़ाई इत्यादि करने से ऐसा पुण्य फल प्राप्त होता है जो शिव पूजन से भी प्राप्त नहीं होता। जिन लोगों के जीवन में बहुत घोर कष्ट हैं, उन्हें सुबह सुबह जल्दी उठ के शिव जी के मंदिर में जाके साफ़ सफ़ाई करनी चाहिए। इससे जीवन के घोर कष्ट से मुक्ति मिल जाती है। ये एक अचूक उपाय है, इसको आप आजमा के देखिएगा और इस उपाय के फल को Neeta vikram चैनल पे आके ज़रूर बताइएगा। सावन के महीने में भस्म और रुद्राक्ष दोनों को ही धारण ज़रूर करना चाहिए। इस पूरे महीने में आप भोलेनाथ का पूजन करें, उसे उन्हें भस्म धारण करवाएँ, स्वयं भी अपने मस्तक पे भस्म को धारण करें और अपने शरीर पे रुद्राक्ष ज़रूर धारण करें। कौन से ऐसे विशेष पाठ हैं जिनके करने से भोलेनाथ शिव जी की अत्यधिक कृपा आपको प्राप्त होती है, ये बता देती हूँ। सावन सोमवार, प्रदोष, चतुर्दशी इत्यादि विशेष तिथियों पे आपको लघु रुद्र, महारुद्र, अतिरुद्र का पाठ करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। यजुर्वेद जैसे ग्रंथ में रुद्र अष्ट अध्यायी का पाठ कराने का विशेष फल बताया गया है। जिनके जीवन में बहुत कठिन कष्ट या दोष हो, उन दोषों का निवारण करने के लिए इन पाठ को ज़रूर करना चाहिए। आप शिव जी को प्रसन्न करने के लिए शिव चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं और कई सारे शिव जी के एक हज़ार नाम हैं, आप वो भी पढ़ सकते हैं। इस प्रकार से शिव जी को प्रसन्न इस पूरे मास में करा जाता है। भगवान शिव को भोलेनाथ बताया गया है, वह शीघ्र प्रसन्न होने वाले देव हैं। सावन के महीने में यदि आप प्रदोष का व्रत शुरू करना चाहते हैं तो कृष्ण पक्ष में गुरुवार के दिन 5 अगस्त 2021 की तारीख को पहला प्रदोष आया है और दूसरा प्रदोष 20 अगस्त 2021 की तारीख को शुक्रवार के दिन आएगा। इस दिन से आप गुरुवार अथवा शुक्रवार का प्रदोष व्रत प्रारंभ कर सकते हैं। सावन के महीने में प्रदोष शिवरात्रि का व्रत करना विशेष फल देता है। रात्रि के समय शिवजी का पूजन अर्चन करने से आपकी हर तरह की इच्छाएँ, जीवन के कष्ट इत्यादि दूर होने लगते हैं। 6 अगस्त 2021 की तारीख को रात्रि के समय शिव पूजन करने से विशेष फल की प्राप्ति होगी। यह पूरा महीना ही बहुत सारे त्योहारों को लेके आया है। अब मैं एक एक करके आपको त्योहारों के विषय में बता देती हूँ। श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि को अशून्य व्रत रखा जाता है। इससे स्त्रियों के विधवा होने में कोई ऐसा संदेह नहीं रहता, यानी उनके पति की आयु लंबी हो जाती है। कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को संकट चतुर्थी का व्रत रखा जाता है, जिससे जीवन के संकटों का नाश होता है। एवं कृष्ण पक्ष की एकादशी को कामदा एकादशी का व्रत रखने से हर प्रकार के काम में सफलता प्राप्त होती है। सप्तमी की तिथि में शीतला सप्तमी का व्रत रखने से रोग दूर होते हैं और शुक्ल पक्ष में कजली तीज का त्योहार मनाया जाता है। इस तीज पे आपको व्रत रखना चाहिए, हाथों में मेहंदी लगा के भोलेनाथ शिव शंभू का पूजन जरूर करना चाहिए। नीम के पेड़ का पूजन इत्यादि करने से भी शुभ फलों की प्राप्ति होती है। शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को दूर्वा गणपति का व्रत रखा जाने से सब प्रकार की इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं। इसके बाद नाग पंचमी एवं पुत्रदा एकादशी आती है। जिस किसी को भी संतान की प्राप्ति नहीं होती है, उन्हें पुत्रदा एकादशी व्रत अवश्य करना चाहिए। एवं इस पूरे मास का समापन श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णमासी के दिन होता है, जिस दिन पे रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाता है। वर्ष 2021 में रक्षाबंधन 22 अगस्त 2021 की तारीख को मनाया जाएगा। इसके साथ ही साथ इस दिन पे गायत्री जयंती, यज्ञोपवीत पूजन इत्यादि करा जाता है। भोलेनाथ के चरणों में अपनी पूजा को समर्पित करते हुए इस पूरे नाथ में, इस पूरे मास में नमः शिवाय नमः शिवाय का जाप करने से अद्भुत फल की प्राप्ति होती है। नमः शिवाय पंचाक्षरी मंत्र है जो आपके हर कार्य को पूरा करता है। स्त्रियों के लिए इस मंत्र को शिवाय नमः इस प्रकार बोलना अति उत्तम बताया गया है। दोस्तों, शिवाय यानी माँ गौरी हैं, जो आपके जीवन में अपने तप के द्वारा आपको वरदान देती हैं और आपकी इच्छा पूरी करती हैं। यदि स्त्रियों के जीवन में कोई बड़ा कठिन इस समय पे समय चल रहा है, चाहे वो पति से संबंध अच्छे न चल रहे हों, घर में गरीबी हो, आपकी कोई ऐसी इच्छा हो जिसे आप पूरा करना चाहते हैं, एक बहुत अचूक उपाय बता रही हूँ जो आप इस पूरे मास में कर सकते हैं। सावन मास में लिया हुआ नियम आपकी इच्छा पूर्ति करता है, तो इस पूरे मास में आप कोई भी एक समय रख लें। आपके दिन में जितना भी समय है, कोई भी एक समय, चाहे वो सुबह नौ बजे का समय हो, शाम में चार बजे का समय हो या रात्रि में दस बजे का समय हो, पर समय एक ही रखें। शिवाय नमः ओम, इस मंत्र को आप बोलिए, देखिएगा आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। माँ जगदम्बा आपको अवश्य अपना आशीर्वाद देंगी, माँ पार्वती आपकी ऊपर अपनी कृपा अवश्य करेंगी। भोलेनाथ शिव शंभु आशुतोष हर हर महादेव के नाम का जयकारा लगाते हुए सावन मास में आने वाले व्रत त्योहारों के लिए आज आपको जो बताने की ये सूची है, ये अब यहीं समाप्त होती है।
दोस्तों, आप सबको मैं अपने विषय में थोड़ा सा बताना चाहती हूँ। मेरा नाम है Neeta Vikram, मैं एक एस्ट्रोलॉजर हूँ। यदि आप अपनी कुंडली पे मुझसे परामर्श लेना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे बने हुए पहले कमेंट पे मैं अपना नंबर, व्हाट्सअप नंबर आप सबके लिए छोड़ रही हूँ, वहाँ आप मुझसे परामर्श ले सकते हैं। इसके अलावा इस वीडियो पे जब भी आप कोई कमेंट करेंगे, उन सभी कमेंट का जवाब आपको एक नया वीडियो बना के मैं दूंगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल पे जुड़ी हुई सभी जानकारी आप निःशुल्क प्राप्त करें। दोस्तों, मैं कई सारे वेद पुराणों का अध्ययन करती हूँ, जिससे आपके लिए इस प्रकार के उपयोगी वीडियो बनाती रहूँ। यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करके अपने परिवार मित्रों के साथ अधिक से अधिक अवश्य शेयर करें। जय माता रानी दोस्तों।